एक धूप भरी दिन में जब लोग आराम कर रहा था, सूरज बिल्कुल माथे पर थे। ठीक उसी समय एक सेब का पेड़ और एक आम का पेड़ आपस में बात कर रहा था।
किया? Apple आजकल तेरा डिमांड कम हो गया। लोग आजकल मुझे पसंद करने लगे हैं।
सर्दी या गर्मी में मुझे हर वक्त लोग पसंद करते हैं।
झूठ मत बोलो Apple, तुम्हारे तो ठीक से रंग भी नहीं आया। मेरी देखो, तुमसे पहले मैं लोगों की घर जाने वाली हूँ।
तो किया हुआ, जब मेरी डिमांड होगी तो मैं भी जाऊंगी।
आकर देखो इनकी। सुनो, Apple किया है तुम्हारे अंदर? लोगों को पसंद वाली कोई चीज है तुम्हारे पास? मेरे अंदर देखो कितना सारा गून है। Protein, carbs, fat, vitamin C, dietary fiber, copper, folate, vitamin B6, vitamin A, vitamin B5, vitamin K, vitamin E, niacin, potassium, riboflavin, manganese, thiamine, magnesium. बस इतना ही।
E protein, fat, carbohydrate, niacin, sugar, dietary fiber, thiamine, vitamin C, riboflavin, vitamin B6, potassium, calcium, phosphorus, magnesium, iron, zinc, sodium, copper, manganese.
अरे हरे, तुम लोग आपस में लड़ाई क्यों कर रहे हो? लोग तुमको इसीलिए पसंद नहीं करते, समझे आम? अल्लाह ने तुमको बनाया ताकि लोग तुम्हारे सेवन करें और तुम्हारा सुवत ले।
हाँ, तुमने ठीक कहा। Apple, तुमको भी लोग स्वाद और सेहत के लिए सेवन करते हैं, उसकी शुक्रिया करो। आपस में लड़ाई करना बंद करो। तुम लोगों के पास अपने अपने प्रॉपर्टी हैं जो इंसान के लिए बहुत फायदेमंद हैं।
आपने किया सिखा। कभी घमंड नहीं करना चाहिए, सबके पास अपने अपने टैलेंट होता है। उससे ठीक तरीके से और समय के साथ इस्तेमाल करो, जिंदगी में सफलता मिलेगी।